ये है इंदू ब्रॉडकास्टिंग प्राइवेट लिमिटेड और आप देख रहे हैं Indian News, हर पल हर क्षण हर सच।
प्रधानमंत्री Narendra modi गुरुवार को जम्मू कश्मीर पहुंचे। उन्होंने Srinagar के बख्शी स्टेडियम में विकसित भारत विकसित जम्मू कश्मीर कार्यक्रम के तहत चौसठ सौ करोड़ रुपए से ज्यादा के प्रोजेक्ट्स का इनॉग्रेशन किया। साथ ही हजार युवाओं को जॉब लेटर भी दिए। PM Modi ने बख्शी स्टेडियम की सभा में कहा, धरती के स्वर्ग पर आने का एहसास शब्दों से परे है। यह वो नया जम्मू कश्मीर है जिसका इंतजार हम सभी को कई दशकों से था। यह वो जम्मू कश्मीर है जिसके लिए श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने बलिदान दिया। इसकी आंखों में भविष्य की चमक है, चुनौतियों को पार करने का हौसला है। पीएम ने आगे कहा, जम्मू कश्मीर परिवारवाद और भ्रष्टाचार का भुक्तभोगी रहा है। यहाँ जे एंड के बैंक में भाई भतीजों को भरकर बैंक की कमर तोड़ दी गई थी। हमने बैंक को एक हजार करोड़ की मदद देना तय किया। जो डूबने वाली बैंक थी, आज उसका मुनाफा सत्रह सौ करोड़ रुपए तक पहुंच रहा है। पीएम ने कहा, जम्मू कश्मीर विकास की नई ऊंचाइयों को छू रहा है। दशकों तक Congress और उसके साथियों ने तीन सौ सत्तर के नाम पर जम्मू कश्मीर और देश को गुमराह किया। आज तीन सौ सत्तर नहीं है, इसलिए यहाँ युवाओं की प्रतिभा का पूरा सम्मान हो रहा है, उन्हें नए अवसर मिल रहे हैं।
आज हृदय से अभिनंदन करता हूं। ये वो नया जम्मू कश्मीर है जिसका इंतजार हम सभी को कई दशकों से था। ये वो नया जम्मू कश्मीर है जिसके लिए डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने बलिदान दिया था। इस नए जम्मू कश्मीर की आंखों में भविष्य की चमक है। इस नए जम्मू कश्मीर के इरादों में चुनौतियों को पार करने का हौसला है। विकसित जम्मू कश्मीर विकसित भारत की प्राथमिकता है। साथियों, एक जमाना था जब देश में जो कानून लागू होते थे वो जम्मू कश्मीर में नहीं लागू हो पाते थे। एक जमाना था जब गरीब कल्याण की योजनाएं पूरे देश में लागू होती थी, लेकिन जम्मू कश्मीर के मेरे भाई बहन उनका लाभ उनको नहीं मिलता था। और अब देखिए वक्त ने कैसे करवट बदली है।
आज यहां Srinagar से आपके साथ ही पूरे भारत के लिए भी योजनाओं का आरंभ हुआ है। ये एहसास, ये अनुभूति शब्दों से परे है। प्रकृति का ये अनुपम स्वरूप, ये हवा, ये वादियां, ये वातावरण और उसके साथ आप कश्मीरी भाई बहनों का इतना सारा प्यार।
न्यू वीडियोस की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें Indian News को और बेल आइकन को दबाएं।